नमस्कार साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India YouTube channel पे स्वागत करता हूँ। साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को एक ऐसी बात बताने वाला हूँ। अगर आप लोग ये बात जान लेते हैं तो मुर्गियों को आप लोग बड़े बीमारियों से आसानी से बचा पाएंगे। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथियों, अगर आप लोग ज़्यादा पैमाने पे Murgi palan करते हैं और आप लोग फ्री रेंज Murgi palan करते हैं, मतलब मुर्गियों को अगर आप लोग बाहर छोड़कर पालते हैं, तो इस अवस्था में आप लोगों को करना क्या है, मुर्गियों को आप लोग जहां छोड़ेंगे, जिस एरिया में छोड़ेंगे वहां नेट की जाली लगाकर या फेंसिंग लगाकर घेर के रखना है ताकि आप लोगों के फार्म के जो भी मुर्गियां हैं वो बाहर नहीं जा पाए और फार्म के बाहर के जो मुर्गियां हैं वो फार्म के अंदर तक नहीं आ पाए या अन्य जीव जंतु फार्म के अंदर तक नहीं आ पाए। साथियों, अगर आप लोग ज़्यादा पैमाने पे Murgi palan करते हैं और अगर आप लोग फ्री रेंज Murgi palan करते हैं और इस अवस्था में अगर आप लोग नेट की जाली या फेंसिंग नहीं लगाते हैं तो आपके फार्म के जो मुर्गियां हैं वो बाहर तक जाते हैं और आप लोगों ने अगर मुर्गियों को अच्छे से देखभाल किया है, मुर्गियों को अगर सभी वैक्सीन किया है, तो जब मुर्गियां बाहर जाएंगे तो इसका कोई काम नहीं होगा। बाहर अगर किसी मुर्गियों को बीमार होगा तो वो बीमार आपके मुर्गियों में भी तुरंत आ जाएगा और मुर्गियां बीमार होकर मर जाएंगे। जब आप लोग फ्री रेंज Murgi palan करते हैं और जब आप लोग फ्री रेंज एरिया में नेट की जाली या फेंसिंग नहीं लगाते हैं, तब और एक दिक्कत ये होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब मुर्गियों को बीमार होता है तो बीमार से मरे हुए मुर्गियों को वो बाहर फेंक देते हैं, गड्ढे में नहीं गाड़ते हैं, बाहर ऐसे ही फेंक देते हैं और वो बीमार से मरे हुए मुर्गियों को बाहर के कुत्ते या बिल्ली खाते हैं और उसके बाद आपके फार्म के अंदर तक वो कुत्ते या बिल्ली चले आते हैं। जब इस तरीके के जानवर बीमार मुर्गियों को खाकर आपके फार्म के अंदर तक आते हैं तो वो बीमार तुरंत आपके मुर्गियों में भी फैल जाता है। और कई बार क्या होता है, कुत्ते या बिल्ली आप लोगों के फार्म में जो भी मुर्गियां हैं उनको भी हानि पहुंचाते हैं, उन मुर्गियों को भी अटैक करते हैं। अगर आप लोग नेट की जाली या फेंसिंग लगाकर अपने फार्म को घेर के रखते हैं तो ये जानवर फार्म के अंदर तक नहीं आ पाते हैं और बाहर के जो मुर्गियां हैं वो भी फार्म के अंदर तक नहीं आ पाते हैं। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हमने अपने सभी मुर्गियों को वैक्सीन कर दिया है तो अगर हम मुर्गियों को बाहर छोड़ देंगे तो बाहर के मुर्गियों के साथ अगर हमारे मुर्गियां रहेंगे तब भी कोई बीमार हमारे मुर्गियों को अटैक नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमने सभी मुर्गियों को वैक्सीन करके रखा हुआ है। साथियों, ये बिल्कुल भी गलत जानकारी है। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं तो ऐसा नहीं होता है।
अगर आप लोगों ने मुर्गियों को सभी वैक्सीन करके रखा हुआ है, मुर्गियों को अगर आप लोग समय समय पर दवा भी खाने के लिए देते हैं, एंटीबायोटिक भी देते हैं, विटामिन कैल्शियम भी देते हैं और ये सब कुछ करने के बाद अगर आप लोग फ्री रेंज एरिया में नेट की जाली या फेंसिंग नहीं लगाते हैं और मुर्गियों को बाहर छोड़ देते हैं और आप लोगों के मुर्गियाँ जब बाहर के मुर्गियों के साथ एक साथ रहते हैं या बाहर के अन्य जीव जंतु फार्म के अंदर तक आ जाते हैं तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है, मुर्गियों को वो बीमार आक्रमण कर लेता है। अगर आप लोगों के पास ज़्यादा पैसा नहीं है तो आप लोग इस तरीके से नेट की जाली लगाकर भी मुर्गियों को बाहर छोड़ सकते हैं। नेट की जाली लगाने में ज़्यादा खर्चा नहीं होता है, पर अगर आप लोगों के पास ज़्यादा पैसा है तो आप लोग फेंसिंग भी लगा सकते हैं। फेंसिंग लगाने में थोड़ा ज़्यादा खर्चा होता है। आप लोगों के पास अगर थोड़ा ज़्यादा पैसा है तो आप लोग फेंसिंग भी लगा सकते हैं। पर मुर्गियों को बाहर छोड़ते समय आप लोगों को ये काम ज़रूर करना है। मुर्गियों को आप लोग जहाँ छोड़ेंगे, जिस एरिया में छोड़ेंगे, वहाँ नेट की जाली या फेंसिंग ज़रूर लगाना है। उसके बाद ही मुर्गियों को बाहर छोड़ना है। साथियों, जब आप लोग नेट की जाली या फेंसिंग लगाते हैं तो बाहर के लोग भी फार्म के अंदर तक नहीं जा पाते हैं। जब आप लोग नेट की जाली या फेंसिंग लगाएंगे तो बाहर आप लोगों को एक दरवाज़ा भी रखना है और उस दरवाज़ा को लॉक करके रखना है। अगर आप लोग दरवाज़ा लॉक करके रखेंगे तो बाहर के लोग आसानी से फार्म के अंदर तक नहीं जा पाएंगे। अगर फार्म के अंदर तक बाहर के लोग जाते हैं, उनके माध्यम से या उनके चप्पल के माध्यम से भी बहुत सारे बीजाणु या वायरस फार्म के अंदर तक जाते हैं और वो मुर्गियों में बीमार फैलाते हैं। यहाँ आप लोग देख सकते हैं हमने मुर्गियों को जहाँ छोड़ के रखा हुआ है, मतलब फ्री रेंज एरिया में इस तरीके से नेट की जाली लगा कर रखा हुआ है और यहाँ एक दरवाज़ा भी लगा के रखा हुआ है और जिसके वजह से हमारे फार्म के अंदर के मुर्गियाँ बाहर नहीं आ पाते हैं और बाहर के मुर्गियाँ और अन्य जीव जंतु फार्म के अंदर तक नहीं जा पाते हैं, जिसके वजह से हमारे मुर्गियाँ हमेशा स्वस्थ रहते हैं। साथियों, मुर्गियों को सिर्फ वैक्सीन देने से, मुर्गियों को अच्छे क्वालिटी के दाना खिलाने से या तरह-तरह के मेडिसिन खिलाने से नहीं होता है। इस तरीके से छोटे-छोटे बातों पर भी ध्यान देना ज़रूरी होता है। साथियों, हमारे फार्म के बाहर पहनने का चप्पल अलग होता है और फार्म के अंदर पहनने का चप्पल भी अलग होता है और उसके साथ-साथ हम फार्म के बाहर पटास पानी या डिसइंफेक्शन भी रखते हैं। और जब भी हम फार्म के अंदर तक जाते हैं तो फार्म के अंदर जाते समय अपने दोनों पैरों को पटास पानी में या डिसइंफेक्शन में अच्छे से डुबोते हैं और उसके बाद ही फार्म के अंदर तक जाते हैं। ऐसा करने से बीमार फैलाने वाला जो बीजाणु या वायरस होता है वो फार्म के अंदर तक नहीं जा पाता है और मुर्गियाँ स्वस्थ रहते हैं। इसके अलावा बाहर के लोगों को हम फार्म के अंदर तक नहीं जाने देते हैं। अगर वो हमारे फार्म के मुर्गियाँ देखना चाहते हैं, हमारे फार्म देखना चाहते हैं, उन्हें हम बाहर से ही देखने देते हैं। फार्म के अंदर तक उन्हें हम कभी भी जाने के लिए नहीं देते हैं। अगर आप लोग भी इस तरीके से मुर्गियों का देखभाल करेंगे तो मुर्गियों को कोई भी बीमार आसानी से आक्रमण नहीं कर पाएगा, मुर्गियाँ हमेशा स्वस्थ रहेंगे।
तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।